Got X, white eye with
Hello guys, welcome back to my YouTube channel Najiya dress designer.
I felt the heat the moment he pressed his lips up against mine.
तो फ्रेंड्स, आज शेयर करने वाले हैं Anarkali frock की कटिंग और स्टिचिंग, बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप।
Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You the wildfire in my heart, yeah. Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated, what is wrong, what is
तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कितना कितना मीटर कपड़ा कौन सा है। तो ये मैं मीशो से बाई की हूँ, अगर आपको चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो ये फैब्रिक पाँच मीटर है और इसमें दुपट्टा भी है, ये आप देख सकते हैं, इसका दुपट्टा भी चौड़ा है, ये देखिए। और ये फैब्रिक ब्लेंड कॉटन है फ्रेंड। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कुछ इस तरह से दुपट्टा है इसमें। और ये इसका प्राइस सिर्फ थ्री हंड्रेड एटी सेवन है। और यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए। और ये पाँच मीटर फैब्रिक है ये, और ये फैब्रिक बहुत ही अच्छा है, बहुत प्लेन है और बहुत ही सॉफ्ट है। इसका क्वालिटी भी बहुत अच्छा है फ्रेंड। तो ये पाँच मीटर है, तो इसमें से हम तीन मीटर अलग करेंगे और दो मीटर अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन मीटर हम अलग कर लिए हैं और दो मीटर यहाँ पे कपड़ा अलग कर लिए। तीन मीटर में मेरा फ्रॉक बनेगा और दो मीटर में मेरा प्लाजो बनेगा, ठीक है। तो ये देखिए, तो हम दो मीटर कपड़े को अलग कर देंगे, इसे हम प्लाजो बनाएंगे, तो हम आपको बाद में बताएंगे। तो पहले हम फ्रॉक की कटिंग करेंगे। तो जो तीन मीटर मेरा कपड़ा है इसी से हम फ्रॉक की कटिंग करेंगे और ये हम चालीस साइज का बनाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे हम टॉप पार्ट के लिए कपड़ा को ले लिए हैं और ये टू फोल्ड में है, ठीक है। तो अगर आप ये देखिए इस तरह से आप फोल्ड कीजिएगा तो यहाँ से अपने चेस्ट का साइज़ पहले निकाल लीजिए कितना आ रहा है, और इसमें मार्जिन भी ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड, ये साढ़े दस इंच आ रहा है। तो इस तरह से मेरा नहीं निकलेगा क्योंकि ये चालीस साइज़ के बना रहे हैं, तो इसमें मार्जिन नहीं बच रहा है। तो इसको हम किस तरह से फोल्ड करेंगे, अगर आप चालीस से कम साइज़ के बनाइएगा तो आप इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हाफ इंच ही बच रहा है सिर्फ मार्जिन। तो इस तरह से हम इसको फोल्ड नहीं करेंगे, इसको हम इधर से फोल्ड करेंगे ऐसे। अगर आप कम साइज़ का बनाते तो जैसे पहले मैं फ़ोल्ड की थी वैसे ही आप फोल्ड करते, बट यहाँ पे मेरा नहीं आ रहा है चालीस साइज़ का है, इसलिए मैं इस तरह से फोल्ड करूँगी इसको। ये देखिए, तो ये मेरा फोर लेयर हो गया।
ठीक है। तो मैं आपको इधर दिखा देती हूँ कि इसका आप चौड़ाई आप देख सकते हैं, ये देखिए, तो ये लगभग तेरह इंच का है, ठीक है। और ये फोर लेयर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। खुला हुआ साइड आप लोग के साइड है और बंद साइड मेरे साइड है, ठीक है। अब हम इसमें निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हम इसका लेंथ लेंगे। तो जो भी आपका टॉप पार्ट का लेंथ है, तो मैं यहाँ पे लूँगी पंद्रह इंच। मेरा पंद्रह इंच पे ये बन के रेडी होगा और एक इंच हम लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। हाफ इंच मेरा नीचे में जाएगा और हाफ इंच मेरा ऊपर से जाएगा, ठीक है। तो पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे और इसको हम सीधा कर लेंगे। फिर एक और निशान लगाएंगे एक इंच पे, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब हम इसको भी सीधा कर लेंगे यहाँ से। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से, ठीक है। अब अपना लेंगे यहाँ से हम इसको कट कर लेते हैं। तो जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा ये देख सकते हो आप, तो इसको हम कट करके अलग कर लेंगे। और ये देखिए, ये मेरा सोलह इंच का ये मेरा टॉप पार्ट की लंबाई है। अभी सिलने के बाद ये पंद्रह इंच का हो जाएगा। अब हम इसका शोल्डर लेंगे। तो जितना भी आपका शोल्डर है उसका आप हाफ ले लीजिए। तो मेरा यहाँ पे चौदह इंच है, तो ये देखिए चौदह इंच है, तो मैं यहाँ पे सात सात इंच लूँगी। चौदह का हाफ आएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम चौदह इंच पे इस तरह से इंची टेप को रखेंगे और इसको हम इस तरह से हाफ करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये देखिए सात इंच आ रहा है, तो सात इंच हम यहाँ पे लगा लेंगे, ठीक है, ऐसे। अब हम इसकी आर्म होल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ से हम इस तरह से नापेंगे और ये भी हम सात इंच लेंगे और दोनों लाइन को आपस में मिला लेंगे यहाँ से। तो हर एक चीज़ हम आपको पूरा बारीकी से बताएंगे, तो आप वीडियो को अच्छा से देखिए ताकि आपको हर एक चीज़ अच्छा से समझ में आए फ्रेंड। तो ये देखिए इस तरह से हम निशान लगा देंगे। अब अपने यहाँ पे हम चेस्ट का साइज़ लेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे चालीस साइज़ का बना रहे हैं, तो चालीस को आप फोर से डिवाइड कीजिएगा तो दस इंच आएगा। तो इसका चौथा भाग यहाँ पे लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए दस इंच पे निशान लगाएंगे और कमर यहाँ से लेंगे छत्तीस इंच, तो ये नौ इंच लेंगे। ये देखिए नौ इंच पे निशान लगाएंगे यहाँ से, और इसमें हम एक इंच लेंगे टक्स के लिए, डाट के लिए, ठीक है। और डेढ़ इंच यहाँ से लेंगे सिलाई मार्जिन। फिर ऊपर से भी हम डेढ़ इंच ले लेंगे सिलाई मार्जिन। अगर आप चाहें तो दो इंच भी ले सकते हैं। अब हम ये देखिए फिटिंग के निशान को नीचे तक मिला लेंगे आपस में यहाँ से, ठीक है। और ये जो मार्किंग है इसको भी हम नीचे तक मिला लेंगे यहाँ से, ये आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये देखिए, ठीक है। अब हम निशान लगाएंगे फ्रेंड यहाँ से आर्म होल की। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए इसका हाफ करेंगे और जितना भी आएगा यहाँ से हम इंची टेप को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए बीच सेंटर पे इसके हम निशान लगाएंगे। तो इस तरह से आप लगाइएगा तो बहुत अच्छा आपका शेप बनेगा। और यहाँ से आप देख सकते हो हाफ इंच अंदर से लेंगे तो ये मेरा फ्रंट आर्म होल का रहेगा, ये देखिए ऐसे।
ठीक है। अब इसको हम यहाँ से गुलाई दे देंगे। तो ये मेरा बैक आर्मोल है और ये मेरा फ्रंट का है। ये देखिए इसको हम थोड़ा हाफ इंच अंदर से देंगे। तो कुछ इस तरह से इसकी मार्किंग हो गई। अब हम गला बाद में कट करेंगे तो इसकी चौड़ाई हम रखेंगे ढाई इंच से तीन इंच तक रख लेंगे, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा। और हाफ इंच यहाँ से हम कंधे को डाउन कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हाफ इंच कंधे को डाउन कर लेंगे। उसके बाद हम इसको इसी निशान पे कट करेंगे, ठीक है। तो ये निशा, ये जो निशान है पहले हम बैक पार्ट, बैक निशान के कटिंग करेंगे, उसके बाद हम फ्रंट का बाद में आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस तरह से इसकी कटिंग हो गई। अब हम नीचे का जो डाट है इसको हम लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ से हम पहले निशान लेंगे, इसका जितना भी है यहाँ पे देखिए आठ नौ इंच है, तो नौ इंच का यहाँ से हम हाफ करेंगे ऐसे, और यहाँ से ले लेंगे साढ़े तीन इंच। और जो यहाँ पे हम एक इंच लिए थे एक्स्ट्रा डाट के लिए, टक्स के लिए, तो उसी को हम यहाँ पे लगा लेंगे हाफ हाफ इंच दोनों साइड से, ठीक है। तो ये देखिए ये मेरा दोनों पार्ट में रहेगा, फ्रंट और बैक दोनों पार्ट में यहाँ पे टक्स रहेगा। अब हम इसको कट कर लेंगे ताकि सिलने के टाइम में आसानी रहेगी। और ये देखिए जो फिटिंग के निशान है फ्रेंड, इसको हम इस साइड भी लगा लेंगे यहाँ से, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब हम इसमें से एक पार्ट को अलग करेंगे और फ्रंट वाले पार्ट को फिर से टू फोल्ड में बिछा के रखेंगे और इसकी आर्मोल जो है यहाँ से आप देख सकते हो इसकी कटिंग कर लेंगे, ठीक है। तो बैक पार्ट में भी हम गला कट कर लिए, ये मेरा बैक पार्ट है। और बैक पार्ट की इसका चौड़ाई जो हम लिए हैं ढाई इंच लिए हैं। और ये देखिए इसका गला बैक का हम सात इंच लिए हैं, आप चाहें तो और भी डीप कर सकते हैं। तो ये मेरा बैक पार्ट है, ठीक है। और ये मेरा फ्रंट पार्ट है। तो इसमें गला हम अभी कट नहीं किए हैं, इसमें हम डिज़ाइन बनाएंगे तो हम आपको आगे बताएंगे। तो ये मेरा फ्रंट पार्ट है। अब यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों की कटिंग कंप्लीट हो गई। अब हम इसको साइड करेंगे और घेरे की कटिंग करेंगे। तो जितना भी फैब्रिक बचा हुआ है अभी हम स्लीव की कटिंग नहीं किए हैं, तो इसी में से जो कपड़ा बचेगा उसी से हम स्लीव बनाएंगे फ्रेंड। तो ये देखिए जितना भी कपड़ा है इसको पहले हम टू फोल्ड में बिछा लिए हैं, ठीक है। टू फोल्ड में बिछाने के बाद इसको हम फोर लेयर करेंगे, यहाँ से आप देख सकते हो। तो ये देखिए ये मेरा फोर लेयर हो गया। इसको हम बनाएंगे सोलह कली का, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए यहाँ से हम इसको फोर लेयर कर दिए हैं और ये एक बार और इसको फोल्ड करेंगे तो ये देखिए ये चार फोल्ड है, दो नीचे है और दो ऊपर से, ठीक है। तो ये चार है। फिर इसको एक बार और फोल्ड करेंगे तो ये आठ फोल्ड हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो आप इसी तरीके से कली वाला जो मैं फार्मूला आपको बताऊंगी इसी से आप चाहे जितना भी कली का बनाना चाहें उसी तरह से बनाइएगा। बस इसमें कमर का कमर का साइज़ चाहिए होता है और इसमें मार्जिन ऐड कर लीजिएगा आप। उसके बाद जितना भी कली से बनाइएगा उसी से आप इसको डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे मेरा पंद्रह इंच पे इसका टॉप पार्ट बन के रेडी होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो पहले हम इंची टेप को ऊपर से रखेंगे, पंद्रह इंच निकाल के रखेंगे क्योंकि मेरा टॉप पार्ट पंद्रह इंच के लेंथ हो जाएगा इसका। उसके बाद आपको फ्रॉक की जितना भी लेंथ चाहिए आप अपने हिसाब से ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं यहाँ पे रखूँगी, ये देखिए चौवालीस इंच, ठीक है। और इसमें हम सिलाई मार्जिन के लिए एक इंच ही लेंगे क्योंकि ये कॉटन है तो ये ज़्यादा नहीं लटकेगा कपड़ा नीचे में। अगर आपका रियॉन कपड़ा या फिर कोई और कपड़ा होता है जो ज़्यादा लटक रहा है नीचे की साइड से तो वो वाला कपड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए क्योंकि वो थोड़ा लटक जाता है तो उसको हम बाद में कट करके एक बराबर करते हैं। तो ये कपड़ा ज़्यादा नहीं लटकेगा फ्रेंड, तो इसलिए मैं यहाँ पे एक इंच ली हूँ एक्स्ट्रा, ठीक है। और इसको हम कट कर लेंगे। अब इसी से हम स्लीव बनाएंगे, देखिए। तो इस तरह से हम रखेंगे कपड़े को। और ये कमर जो है मेरा छत्तीस इंच का है। तो किस तरह से निकालना है तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो ये कपड़ा हम आठ फोल्ड में रखे हैं और ये हम छत्तीस साइज के लिए बनाएंगे, ठीक है। तो आठ कली मेरा एक साइड से निकलेगा और आठ कली मेरा एक साइड से निकलेगा, ठीक है। तो ये सोलह कली हो जाएगा। तो यहाँ पे छत्तीस इंच है, छत्तीस इंच में हम दो इंच एक ऐड करेंगे और सिलाई मार्जिन के लिए, तो ये अड़तीस इंच का हो जाएगा। अब हम अड़तीस इंच को अड़तीस में भाग देंगे सोलह कली का। जितना भी कली का आप बनाना चाहें उसी हिसाब से पहले अपना कमर का साइज लीजिए, उसमें आप दो इंच या फिर चार इंच आप अपने हिसाब से लूजिंग जितना भी मार्जिन रखना चाहें उसके हिसाब से ले लीजिए। और जितना भी आएगा उसको आप जितना भी कली का बनाना चाहें उतना कली से आप उसको भाग दे दीजिए। तो जितना भी आएगा उसी हिसाब से आप यहाँ पे कली की कटिंग कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम अड़तीस को सोलह से भाग दिए हैं, तो जितना भी आएगा उसी के हिसाब से हम लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए यहाँ पे मेरा आया है साढ़े तीन इंच से दो पॉइंट ज़्यादा आया है, तो मैं यहाँ पे लगाऊंगी इस तरह से, ठीक है। और इस साइड भी उसी निशान को हम इस साइड भी लगाएंगे।
यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से, ठीक है। तो एक कॉर्नर पे लगाएंगे और दूसरे कॉर्नर पे लगाएंगे। अब हम दोनों निशान को इस तरह से तिरछा मिला लेंगे। ऐसे इंची टेप को रखेंगे और इसको हम सीधा मिला लेंगे। तो और भी फ्रॉक का बहुत सारा डिज़ाइन मेरे चैनल पे अपलोड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा फ्रेंड। मैं यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से हर एक चीज़ शेयर की हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे निशान कंप्लीट हो गया। अब हम इसी निशान पे इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी कटिंग कुछ इस तरह से हो गई है। दोनों तरफ मेरा ये पे कली है, तो जो बंद साइड से है उसको पहले हम कट कर लेंगे। ये देखिए इसको हम कट करके अलग कर लेते हैं। तो ऐसे ही हम सारे कली को आपस में कट कर लेंगे। तो ये देखिए कट हुआ है और ये भी ज्वाइंट है, तो इसको भी हम कट कर लेते हैं। तो एक तरफ से मेरा आठ कली निकलेगा और दूसरे तरफ से मेरा आठ कली, तो सोलह कली हो जाएगा। ये देखिए two three four five six seven eight, eight कली हो गया, ठीक है। अब इसको हम साइड करेंगे और ये देखिए ये भी मेरा आठ कली है, तो ये बंद साइड है, तो इसको भी हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो one two three four five six seven eight, ठीक है। तो ये आठ है और ये आठ है। तो यहाँ पे मेरी कली की कटिंग हो गई, सोलह कली का बन रहा है। अब हम इसको साइड करेंगे। तो ये देखिए मेरी कली की कली, कली की कटिंग कंप्लीट हो गई फ्रेंड। अब मेरा बाजू रह गया, ठीक है। तो जो हम कली में से कली कट किए हैं उसके नीचे का जो ये कपड़ा बचा है
उसी फैब्रिक से हम बाजू की कटिंग करेंगे। तो मेरा बाजू में यहाँ पे ज्वाइंट आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये देखिए यहाँ से हम लेंगे, ये दस इंच के करीब में, नीचे से थोड़ा कपड़ा कम है। तो आप अपने आर्मोल की गुलाई को नाप लीजिए और जितना भी आएगा उसी हिसाब से अपने बाजू की कटिंग कीजिएगा। तो आपका बाजू में आपके मतलब आर्मोल में कोई भी झोल नहीं आएगा। तो ये देख सकते हैं आप नौ इंच आ रहा है। तो इस तरीके से आप नापते हुए आप कोई भी ड्रेस बना रहे हैं, पहले आप आर्मोल को चेक कर लीजिए कितना है, उसी हिसाब से आप बाजू को कटिंग कीजिए। तो बहुत ही अच्छा से आएगा और कम जा कम ज़्यादा तो थोड़ा भी नहीं होगा और फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। तो पहले हम इसको नाप लेंगे और ये देखिए साढ़े तीन इंच पे डाउन करेंगे और यहाँ से इस तरह से बाजू के शेप दे देंगे। अब हम इसकी लंबाई लेंगे, तो आप अपने हिसाब से जो भी लंबाई चाहें बाजू की रख सकते हैं। तो ये देखिए सत्रह इंच है और इसको हम सीधा करेंगे यहाँ से। तो ये देखिए फिर, और इसमें हम डेढ़ इंच लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी आपका फिटिंग का साइज़ है आप अपने हिसाब से लगा लीजिए। और ये देखिए यहाँ पे हम इस तरह से निशान लगा देंगे।
ये देखिए नौ इंच आ रहा है तो नौ इंच पे निशान लगाएंगे। और यहाँ पे डेढ़ इंच बच रहा है मेरा सिलाई मार्जिन के लिए, ये मेरा फिटिंग के निशान रहेगा। और अब हम इसी निशान पे इसको कट कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए मेरे बाजू की कटिंग कुछ इस तरह से कंप्लीट हो गई। अब हम इसमें दो मेरा लेयर में ज्वाइंट आएगा, तो इसके लिए हम कपड़े को टू फोल्ड में रखे हैं और हाफ इंच कपड़े को ऊपर हम चढ़ा के रखेंगे, क्योंकि हाफ इंच मेरा सिलाई में चला जाएगा। तो हाफ इंच कपड़े को एक्स्ट्रा लीजिए, अब इसको कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड, दो बाजू यहाँ पे ये कली इसमें लगेगा, बाजू में ये यहाँ पे ज्वाइंट आया है और यहाँ से इसको हम इस तरह से रखेंगे। तो बाजू के हम अभी आर्मोल के जो फ्रंट में जो गोल ये हाफ इंच अंदर के साइड में कटिंग होता है उसको हम नहीं किए अभी, हम इसको ज्वाइन करने के बाद करेंगे, तो हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। तो ये देखिए बाजू की कटिंग हो गई और ये मेरा कली है, ये सोलह कली है और ये देखिए ये सोलह कली हो गया और नीचे बाजू है और ये मेरा टॉप पार्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा टॉप पार्ट हो गया। तो कुछ इस तरह से इसकी कटिंग कंप्लीट हो गई। अब चलिए हम इसको स्टिच करना हम आपको बताते हैं किस तरह से करना है। तो पहले हम कली को ज्वाइंट करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए, तो एक तरफ हम आठ कली को ज्वाइंट करेंगे और दूसरे पार्ट में हम आठ कली को ज्वाइंट करेंगे, यानी बैक और फ्रंट में आठ आठ कली रहेगा। तो ये देखिए कली एक तरफ से बिल्कुल सीधा है, यहाँ पे आप देख सकते हो, और एक तरफ से ये टेढ़ा है, ठीक है, तिरछा है। तो जो सीधा साइड से है उस उधर से हम सीधा कली को ही जोड़ेंगे। ये देखिए दोनों सीधा है, तो यहाँ से हम इस तरह से रखेंगे और हाफ इंच के दबाव पे इसको हम स्टिच कर लेंगे। तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए फिर इधर से ये तिरछा है, ठीक है। तो सीधे से सीधा और तिरछे से तिरछा, ऐसे ही हम कली को जोड़ेंगे। ये नहीं कि आप सीधा से तिरछा जोड़ दीजिएगा तो आपका कली में जो सेफ आता है बिल्कुल भी नहीं आएगा और इसका लुक अच्छा नहीं दिखेगा। तो आप इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड, और जो सीधा है उसको सीधा तरफ से जोड़िए और जो तिरछा है उसको तिरछा तरफ से ही जोड़िए। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हम सारे कली को जोड़ के रेडी कर लिए हैं। तो इसमें आठ कली है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब हम इसमें फ्रंट पार्ट जो है मेरा फ्रंट का, उसको हम टॉप पार्ट को इसमें हम अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए ये मेरा टॉप पार्ट है। गला में हम कुछ इस तरह से, इसका घेरा भी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा है और ये सिर्फ तीन मीटर फैब्रिक से ही बन रहा है और इसका ये टॉप पार्ट है। तो कुछ इस तरह से हम इसमें गला बनाया है। तो गला का वीडियो आपको देखना है तो मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ से हम इस तरह से रखेंगे और इसको हम सिल लेंगे। तो ठीक है, यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे एक सिलाई लगा दी है। अब इसको उसको ऐसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से ये हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए ऐसे। तो ऐसे ही हम बैक वाले पार्ट को भी रेडी कर लिए हैं। बैक में हम फीता लगाए हुए हैं फ्रेंड। तो ये देखिए इस तरह से मेरा बैक पार्ट भी रेडी हो चुका है। ये देखिए कली को जोड़ते हुए बैक पार्ट टॉप पार्ट को भी हम जोड़ लिए हैं। अब हम दोनों पार्ट को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे। दोनों राइट साइड मेरा अंदर के साइड में रहेगा और यहाँ से हम कंधे को अटैच करेंगे डबल सिलाई के साथ। और यहाँ से भी ये देखिए ऐसे हम इसको इस तरह से रखेंगे और यहाँ से डबल सिलाई के साथ स्टिच कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड हम अपने फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो जो भी आपका फिटिंग रहेगा आप उसी को लगा लीजिए। तो आप चाहे तो बाजू लगा के फिटिंग कर सकते हैं या फिर फिटिंग करने के बाद बाजू भी लगा सकते हैं। तो जैसा भी आप आपको आसानी हो आप उसी तरह से कीजिए। तो मैं यहाँ पे पहले फिटिंग करूँगी, उसके बाद मैं इसमें बाजू लगाऊंगी। तो दोनों साइड में हम फिटिंग की सिलाई करेंगे। उसके बाद फिर हम नीचे का जो घेरा है तो डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। आप चाहे तो नीचे पीको भी कर सकते हैं, तो अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगे कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड, इसकी फिटिंग की सिलाई हम कर लिए हैं और नीचे में भी हम इसको डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में हम सिलाई लगा लिए हैं। अब हम इसमें बाजू लगाएंगे। तो बाजू में भी हम लेस लगाए हैं, जैसे कि हम आप देख सकते हो फ्रंट पार्ट में रेडी किए हैं, यही लेस को हम बाजू में भी लगाए हैं। तो मेरा यहाँ पे लेस सिर्फ तीन मीटर ही लगा है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये ऐसे हम बाजू को ज्वाइंट कर लिए हैं जो इसमें ज्वाइंट था। और ये देखिए जो फ्रंट पार्ट का रहेगा फ्रेंड, तो इस पर हम हाफ इंच अंदर के साइड से कट कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगाएंगे, उसके बाद इसको हम बाजू में अपने फ्रॉक में इसको लगा लेंगे इस तरह से, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आ जाएगा ऐसे। और दूसरे साइड में भी हम बाजू को फिटिंग करेंगे और इसको भी पहले हम इसको कट कर लेंगे जो मेरा फ्रंट पार्ट का रहेगा, और इसको भी हम इस तरह से बाजू में फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद अपने फ्रॉक में बाजू को लगा लेंगे। तो इसका पूरा फाइनल लुक हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे ये ड्रेस बन के रेडी हो गया है और इसका आप लुक देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। ये बिल्कुल रेडीमेड जैसा लग रहा है और ये बहुत ही कम प्राइस में ये बना है फ्रेंड। अगर आपको इस ड्रेस का लिंक चाहिए फैब्रिक का तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको दे दूँगी। और ये मैं मीशो से ली हूँ और इसके साथ मैं बनाई हूँ प्लाजो। तो प्लाजो का वीडियो अभी अपलोड नहीं हुआ है, मैं बहुत जल्दी कर दूँगी। और इसके साथ ये दुपट्टा है।
अगर मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं फ्रेंड तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरा हर आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सही टाइम पे पहुंचे, ताकि आप कोई वीडियो मिस ना करें। मैं सिलाई से जुड़ी डेली वीडियो अपलोड करती रहती हूँ। अगर आपको इस तरीके से ड्रेस बनाना है या फिर कोई और भी ड्रेस बनाना है, मैं साड़ी से भी बहुत प्यारा प्यारा ड्रेस बनाई हुई हूँ जो कि मेरे चैनल पे अपलोड है। अगर आपको साड़ी से भी ड्रेस बनवानी हो तो आप हमें इंस्टा पे
मैसेज कर सकते हैं। मैं इंस्टा का आईडी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से ले लीजिएगा। और ऐसे ही प्यारा प्यारा ड्रेस डिज़ाइन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।